दोस्तों, इस सिस्टम में भाई GTA 6 तो चल जाएगी। और भाई इसमें भी। बट दोस्तों, क्या आपका पीसी रेडी है इस आदम कोर ग्राफिक्स को झेलने के लिए? मतलब भाई GTA 6 जो रोमांचक माहौल बना रखा है मतलब इंटरनेट पर रिकॉर्ड तो टूट ही रहे हैं, उसके अलावा बहुत कुछ चीज़ें चल रही है। लोग परेशान है अब कि भाई मेरे पीसी में चल पाई, क्या सिस्टम क्या अभी लिया है, अभी चल, आज पूरा क्लियर कट करने वाले हैं कि यार GTA 6 के लिए क्या रिक्वायरमेंट चाहिए, क्या आपका मिनिमम। देखो, वैसे तो ये क्लियर कट बात है कि अभी कोई ऑफिशियली तो रिलीज़ हुआ नहीं है, बट हाँ एक एक्सपेक्टेड यार अंदाज़ा लग जाता है, इतना टाइम हो गया गेमिंग वेमिंग करते हुए, तो एक पता है कि हाँ इस गेम के लिए इतना कुछ चाहिए, तो उस पर बातचीत करेंगे। बाकी हाँ यार कॉन्ग्रेचुलेशन जिस सबको बोलना चाहूँगा यार, GTA 6 का अलग ही क्रेज चल रहा है। अगेन यार होना भी चाहिए, इतने टाइम से GTA 6 वाइस सिटी कहां कहां से हम लोग यार खेलते हुए आए हैं, और अब GTA 6 जिसका इंतजार मेरे हिसाब से भाई बहुत टाइम से लोग तो 10 साल लिख रहे हैं, 10 साल तो बहुत ही ज्यादा यार है यार, एकदम यार रुके हुए थे लोग, अब पूरे भर के एक साथ निकले। और जो है भाई GTA trailer भी अच्छा था यार, देख ही लिया आपने, गेम इतने लंबे टाइम तक डेवलपमेंट में थी, उसके बाद जब आई है फनी आ गया भाई, टोटली टॉप क्लास। तो इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं बोलूँगा क्योंकि वर्ड्स नहीं है मेरे पास, सीधी बात है। GTA 6 crazy at a peak, मजा आ गया। बाकी चलो अब भाई थोड़ा यार रिक्वायरमेंट रिक्वायरमेंट पे बात कर लेते हैं, कैसा पीसी चाहिए। अच्छा उससे पहले ना आपको मैं दो तीन चीजें बता देता हूँ। सबसे पहली चीज ना, GTA 6 के अंदर मैप का साइज जितना अभी तक लीक्स वीक्स से पता चल रहा है, और जैसा हमने ट्रेलर में भी थोड़ा बहुत देखा, मैप का साइज काफी बड़ा हो सकता है। इन दी केस जो अभी तक जितनी गेम्स आई है GTA की एज कंपेयर टू देम ज्यादा बड़ा होगा। साथ ही साथ आप करेक्टर्स डिटेलिंग भी देखोगे ना तो उसमें भी आपको फर्क दिखेगा। इन दी सेंस मतलब क्या, जो इसके एनपीसी मतलब ये जो आपके नॉन प्लेबल करेक्टर होते हैं उनके अंदर भी आपको डिटेलिंग दिखेगी। तो वो सब लेवल अचीव करना यार एक अच्छा खासा सिस्टम बना देता है कि आपके पास ऐसा सिस्टम तो हो जिसमें ये सब चीजें हो पाए, क्योंकि यार ये GTA 5 से भी बहुत ऊपर चली गई है। और मेरी बात यकीन से मानो अभी भी बहुत सारे पीसी ऐसे हैं, मेरे को बताना कमेंट में आपने GTA 6 5 खेली है कि नहीं, क्योंकि बहुत लोगों ने अभी तक GTA 5 भी नहीं खेली because of their extreme requirements. Like extreme तो नहीं बोलूंगा, आज के टाइम पे चल जाती है बहुत हल्के दस दस हजार के पीसी में भी लो ग्राफिक्स में, बट तब भी काफी लोग के पास ऐसे पीसी है जहां अभी भी ये रन नहीं कर पा रही है। तो सोच सकते हो GTA 6 किस लेवल पे होगी यार, ग्राफिक वाइज हो गया या फिर व्यूइंग हो गया या फिर रेंडरिंग आपको कितना ज्यादा चाहिए होगा, ये सब एक्सपेक्टेड भी अभी हमारे नियर रेंज में कितना ज्यादा होगा, क्योंकि अगर सिटी का व्यू आप देखो रेंडर कितनी दूर तक होगा, तो ये सबसे रिक्वायरमेंट काफी बढ़ जाती है। अब सीधी बात है भाई, देखो अपनी जो गेम है GTA 6 आप लोग जितना जानते हो 2025 पे कंसोल पे आ रही है, पहले तो कंसोल पे ही आती है। अब यहाँ पे मेरे हिसाब से तो भाई ये काफी सस्ता बजट होगा, अगर आपका बजट ज्यादा नहीं है ना और GTA 6 खेलना चाहते हो, console could be the best. अब यहाँ पे भाई आप देखोगे प्ले स्टेशन 5 उस पर तो गारंटी आ रही है, बट हाँ उसकी प्राइसिंग थोड़ी अप है, आपने देखा होगा पचास हजार के आसपास मिलता है। PS5 मेरे हिसाब से ये थोड़ा हाई रेंज का हो गया। बट एक और तरीका है भाई, मैंने देखा एक्सबॉक्स सीरीज एस और एक्स इन दोनों पे भी आपका यार यस GTA 6 आ रही है। अगर उनकी प्राइस आप देखोगे throughout the internet Amazon Amazon पे सर्च करते हो तो आपको यार तीस के आसपास की प्राइसिंग मिल जाएगी, मतलब तीस हजार में एक ऐसा कंसोल जिसपे GTA 6 चल जाएगी आपकी। और साथ ही साथ मैं एक और चीज बता दूं, तीस हजार में कोई ऐसा पीसी बिल्ड भी नहीं हो पाएगा जिसमें आप GTA 6 खेल पाओ, एज पर अभी के जो सिनेरियो लग रहे हैं उस हिसाब से। बाकी चलो ये तो मैंने आपको सस्ता बजट वाला तरीका बता दिया, बट अब हर पीसी की बात करते हैं, क्योंकि पीसी जो आदमी अभी बिल्ड कर रहा है लाइक 2024 में अगर कोई करता है तो वो ऐसा सोच के चलेगा ना अगले कुछ पांच सात साल तक तो पीसी चले आराम से, तो हाँ तो उस हिसाब से कौन सा पीसी आपको लेना चाहिए। एक चीज और बता देता हूँ भाई, देखो गेम अपनी दो में आ रही है, तब तक जितने भी होंगे सबके नए वर्जन आ चुके होंगे। लाइक आरटीएक्स की अभी फोर थाउज़ेंड सीरीज़ चल रही है, उस टाइम तक क्या पता यार सिक्स थाउज़ेंड सीरीज़ आ चुकी हो, बिल्कुल चांसेस है यार आराम से। अभी इंटेल का जो हमारे करंट जनरेशन चल रहा है थर्टीन आप बोल सकते हो, अभी इंटेल का जो अपना यार करंटली यार फोर्टीन जनरेशन चल रही है, शायद उस टाइम तक आपकी सिक्सटीन आ चुकी होगी, तो बिल्कुल चांसेस हाई लेवल के होगा यार, हर साल आ ही जाते हैं, आप देखते ही हो। तो राइजन के भी नई सीरीज़ आ गई होगी, तो मैं देखो वो टाइम के जो सिस्टम रहेंगे, वो उस टाइम के जो स्पेक्स रहेंगे पीसी के, वो तो चला ही देंगे गेम को। बट अभी के हिसाब से बताऊँ, सबसे पहले Processor की बात करते हैं तो आपको मिनिमम भाई छह कोर बारह थ्रेड का एक रंगीन टाइप का Processor चाहिए होगा। एग्जाम्पल ये देखो यार, सबसे पहले इंटेल की बात कर लेता हूँ। अगर आप अभी परचेस करने जा रहे हो तो आई सेवन में तो आराम से चलेगी, ये बात तो गारंटी है। आई सेवन है भी बहुत महँगा, तीस हज़ार के आसपास का, तो ये तो चलो थोड़ा महँगी बातचीत हो गई, बट इसमें आराम से चलेगी। उसके अलावा भाई आगे बढ़ता हूँ तो आई फाइव देखो एक मैंडेटरी है, I three में भी चल सकती है लेटेस्ट जनरेशन उस टाइम के, बट अगर आई फाइव को आप पकड़ के चलो तो ट्वेल्थ जनरेशन में तो चल जानी चाहिए आराम से, थर्टीन में तो चलेगी यार आराम से, वो लेटेस्ट में तो चलेगी, बट मैं ट्वेल्थ को पकड़ के चल रहा हूँ। अगेन ये भी छह कोर का, छह कोर बारह थ्रेड का Processor है, तो इसमें भी अमेजिंग चल जाएगी। तो इंटेल का एक रेंज बता दिया, अगर पंद्रह हजार के आसपास का कोई Processor लेते हो तो चांसेस हाई है कि गेम चल जाएगी, इसमें भी हाई ही है, समझ रहे हो। अब राइजन की बात करूं तो अगेन ये सब पे तो चलेगा यार, फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एक्स ये सब लेटेस्ट अपने जो लाइनअप आ गई। अगेन ये भी बारह थ्रेड, छह कोर बारह थ्रेड का Processor है, महँगा है, बीस हजार के अंदर के Processor जो है ना बीस और दस के रेंज में उनमें चल जाएगी गेम, ये देखा मैंने। इस इवन ये राइजन फाइव फिफ्टी सिक्स हंड्रेड जी पे भी उम्मीद है चल जाए, बट ये एक एपीयू है तो पता नहीं क्या रहता है रिजल्ट, वो उसी टाइम पता चलेगा। उस टाइम के लेटेस्ट एपीयू में तो चल जाएगा, बट अभी क्या बताऊं चल जाना चाहिए भाई इस पे भी देखा जाए तो। अब नेक्स्ट बात करते हैं भाई RAM की। तो RAM की सिंपल सी बात समझ जाओ भाई, अब स्टैंडर्ड लेवल सेट हो गया सिक्सटीन जीबी, एक टाइम था एट जीबी था, बट अब सिक्सटीन जीबी का डिमांड हो गया, तो आपको सिक्सटीन से तो कम चाहिए ही चाहिए नहीं। और एक और चीज है, कहीं ऐसा बना हो भाई, मेरे को तो लग रहा है D D R five type की मेमोरी चाहिए होगी, वैसे ज्यादा फर्क नहीं है, बट हाँ वो मदरबोर्ड ये सब चीजों का रहता है, बट हाँ आपको सिक्सटीन जीबी मेमोरी चाहिए भाई अगर जी टी सिक्स चलाना है तो। अगर पीसी बिल्ड कर रहे हो तो RAM का ध्यान रखना। साथ ही साथ थर्ड नंबर पे one of the major thing, इसको इग्नोर ही नहीं कर सकते वरना गेम नहीं चलेगी, GPU. GPU is one of the important part होता है, आप लोग जानते हो, और गेमिंग के लिए तो खास करके। तो यहाँ पे भाई जीपीयू आपका मिनिमम मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे अगर आपको लो एंड गेमिंग के आसपास भी करनी है, लो एंड से थोड़ा ऊपर, तो आपको कम से कम भी जीटीएक्स Graphic Card चाहिए होगा। यहाँ पे मैं आरटीएक्स पे भी आया नहीं हूँ, मतलब जीटी जितने थे ना पहले के लाइनअप सेवन ट्वेंटी हो गया, जीटी छह सौ दस, ये सब हल्के फुल्के डीडीआर थ्री टाइप वाले, इन पे भी गेम शायद ना चल पाए, ऐसा हाल होगा। चलेगी भी तो बहुत लैग, ऐसा सिस्टम हो जाएगा। आपको मिनिमम जीटीएक्स Graphic Card चाहिए और मेरे हिसाब से छह जीबी RAM तो होना ही चाहिए भाई, इतना तो आपको पकड़ के चलना है तभी गेम चल पाएगी। सोच के देखो क्या स्टैंडर्ड चला जाएगा। आरटीएक्स भी अपना शायद मेरे को लगता है जो बेसिक वाले मॉडल होंगे वो मीडियम एंड गेमिंग करा पाए, ये मेरे को लगता है भाई अभी के सिनेरियो, क्योंकि यार गेम के अंदर रेंडरिंग काफी खतरनाक होगी, करेक्टर डिटेलिंग खतरनाक होगी, तो ग्राफिक्स तो लगेंगे तगड़े तगड़े। यहाँ ये कुछ मेरे को मेजर डिटेल्स लग रही है भाई, इतना तो होगा Processor अपना RAM, और मैंने आपको ये बता दी। स्टोरेज देखो, अगर यार अगर पकड़ के चलो तो ये गेम कम से कम भी भाई तीन सौ जीबी प्लस ही रहेगी। हाँ स्टोरेज इतनी आपको चाहिए होगी, ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? सबसे पहले आप यार हिटमैन उठा के देख लो। हिटमैन थ्री जो गेम आई थी वो दो सौ के आसपास की गेम है और उसमें भी डिटेलिंग काफ़ी तगड़ी है। अगेन उसमें इतने मैप वैप का सिस्टम नहीं है, देखा जाए तो मिशन टाइप की है, बट हाँ यहाँ तो आपका पूरा मैप रहेगा, डिटेलिंग रहेगी, तो गेम मेरे को लगता है तीन सौ जीबी प्लस आराम से जा सकती है, इतनी तो उम्मीद है मेरे को। तो उतनी स्टोरेज वैसे इतनी तो रहती है पीसी में। लैपटॉप्स की बात करूं तो अभी आप करंट जनरेशन के आरटीएक्स सीरीज के लैपटॉप लोगे ना तो मोस्टली चांस है वो चला देंगे, उम्मीद तो है मेरे को जितना लगता है। बाकी ये सब यार अभी यार पूरा एक इल्यूजन चल रहा है, क्योंकि अभी कुछ भी स्पेशली यार अनाउंस तो हुआ थोड़ी है स्पेक्स, ये तो मैंने अपने हिसाब से आपको यार करंटली बता दिए। बाकी चलो यार इस वीडियो में इतना ही, अगर पसंद आई हो तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, क्रेजी अलग है GTA 6 का। बाकी चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।